हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Uttam ayurveda में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं जायफल के फ़ायदों के बारे में। जायफल हमारे किचन में तरह तरह के मसाले न केवल खाने का स्वाद बढ़ाते हैं, बल्कि स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ही अच्छे हैं। उनमें मसालों में से एक है जायफल। ये भोजन में स्वाद और सुगंध को बढ़ाता ही है, साथ में औषधीय गुणों से भी भरपूर है। तो आइए जानते हैं इसके उपयोग कैसे करना है। जायफल सर्दी, खांसी, पेट दर्द में बहुत ही फ़ायदेमंद है। आमाशय के लिए पाचक रस बढ़ाता है और जिससे भूख लगती है, आंतों में पहुंचकर वहाँ से गैस हटाता है। सुबह खाली पेट आधा चम्मच जायफल चाटने से गैस्ट्रिक, सर्दी, खांसी की समस्या में आराम मिलता है। सिर दर्द में जायफल को पानी के साथ पत्थर में घिसकर माथे पर लेप करने से आराम मिलता है। सर्दी खांसी के के मौसम में जायफल को थोड़ा सा खुरच कर मुँह में रखकर चूसते रहने से शरीर में स्वाभाविक गर्मी बनी रहती है। दस्त और पेट दर्द में जायफल को थोड़ा सा भून कर पाउडर बनाकर सुबह शाम शहद के साथ खाने से आराम मिलता है और हृदय के लिए भी बहुत ही हितकर है। फटी हुई एड़ियाँ हैं तो जायफल को पीस कर उसका लेप करने से जो फटी हुई एड़ियाँ हैं उस पर लगातार पंद्रह दिनों तक लगाने से पैर भर जाते हैं। जायफल आँखों की रोशनी के लिए भी बहुत ही लाभकारी है। इसे थोड़ा सा घिस कर काजल की तरह लगाने से, आँखों में काजल की तरह लगाने से आँखों की ज्योति बढ़ती है, आँखों की खुजली और धुंधलापन खत्म होने लगता है। अगर किसी को बार बार शौच जाना पड़ता है तो उसे जायफल और सफ़ेद मूसली का चूर्ण दिन में एक बार खाली पेट लेने से लाभ मिलता है। बच्चों को सर्दी, खांसी, ज़ुकाम हो जाए तो जायफल का चूर्ण और सौंठ का चूर्ण बराबर मात्रा में तीन चुटकी गाय के घी के साथ या शहद के साथ चटाने से सर्दी ज़ुकाम में लाभ मिलता है। आँखों के नीचे काले घेरे को हटाने के लिए रात को सोते समय रोज़ाना जायफल का लेप लगाने से काले घेरे हट जाते हैं। चेहरे की झाइयाँ या झुर्रियाँ हटाने के लिए जायफल को पत्थर पर घिसकर या फिर पीसकर उस पर चंदन पाउडर मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे की चमक बढ़ती है तथा मुहासे भी खत्म होने लगते हैं। दांतों में दर्द है तो जायफल का तेल रुई पर लगाकर दर्द वाले स्थान पर या दाढ़े पर रखें, इससे दर्द तुरंत ठीक हो जाता है और दांत के कीड़े भी नष्ट हो जाते हैं। तो इस तरह से आप सभी जायफल का लाभ उठाइए और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।